हेलो फ्रेंड्स तो मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके लेकर आए हैं हम फ्रूटी। फ्रूटी बनाने का बहुत ही आसान और सरल तरीका लेकर आए हैं, जिससे आप बना सकते हो घर पर। कई तरीकों से बनती है, लेकिन हम आसान तरीका लेकर आए हैं। और फ्रूटी पीना किसे नहीं पसंद होता है, क्योंकि गर्मियों का सीज़न चला है और मार्केट में फ्रूटी मिलती है बहुत ही महँगी तो हम घर पर बनाएँगे बहुत ही सस्ते में फ्रूटी और बच्चों को पसंद भी आती है। तो चलिए हम उस फ्रूटी की करते हैं तैयारी और बनाते हैं फ्रूटी हमारी कैसे बनती है।
तो फ्रेंड्स, हमने लिए हैं आम और पके हुए आम हैं हमारे और हमने एक लिया है कच्चा आम भी। तो हम आज बनाएँगे इससे फ्रूटी। फ्रूटी तो आपने शायद बहुत ही ज़्यादा पी हो मार्केट में, लेकिन आपने अभी तक घर पर अगर फ्रूटी नहीं बनाई हो तो फ्रूटी आप घर पर बनाने के लिए तैयार रहिए। तो हम आपको बताएँगे आगे वीडियो में। तो इससे पहले हम आम के जो ऊपर वाला पार्ट होता है उसको छील लेते हैं। कच्चे आम मैंने छील लिया है और पका आम भी हम छील लेते हैं। आप कच्चे आम कहीं टॉफ़ी ना समझ बैठें, हम कच्चे आम वाली टॉफ़ी नहीं बता रहे हैं, हम फ्रेश आम बता रहे हैं, ताज़ा जो कि पेड़ पर उगता है। तो इसी तरीके से हमने सारे आम को छील कर साफ़ कर लेना है बिल्कुल अच्छे से और इसके हम छोटे छोटे से पीस करेंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में इसको काटना भी है हमें। और आप छोटे बड़े जैसे भी चाहें काट लेंगे, छोटे टुकड़े जब हम काटेंगे तो अच्छे बारीक से पिस जाएँगे और इसका जो गुठली है उसको मैंने साइड से हटा दिया है। सो इसी तरीके से हम सारे आम काट कर तैयार करेंगे। कच्चा आम भी हम इसी तरीके से हम बिल्कुल काटेंगे। अगर आपके आम ज़्यादा मीठे हैं तो आप कच्चा आम ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर आपके पके हुए आम खट्टे हैं तो आप कच्चा आम बिल्कुल एक ही डालिए, दो आम में कच्चा आम एक ही डालिए, तभी आपकी फ्रूटी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो मेरे आम कट गए हैं और हमें लेना है एक मिक्सी जार, उसमें डालेंगे हम अपने कटे हुए पके हुए आम को और इसकी हम बनाएँगे प्यूरी। तो आम हमारे देखिए बहुत ही अच्छे से बारीक से पिस गए हैं, इसकी प्यूरी बनकर तैयार हो गई है। तो इसको हम पलट लेते हैं। जिस बर्तन में हम बनाएँगे फ्रूटी को उसी में पलट लेते हैं और इसी जार में हम कच्चे आम भी पीस कर तैयार करेंगे। तो हम कढ़ाई में बनाएँगे आज फ्रूटी, तो इसी में हम इसको पलट लेते हैं और इसी मिक्सी के जार में हम अपने कच्चे आम भी पीस कर तैयार कर लेते हैं। तो हम कच्चा आम, पक्का आम दोनों ही मैंने मिक्स करके फ्रूटी को बनाएँगे आज। तो हम इसमें कच्चे आम भी डाल दिए हैं और इसको हम पकने के लिए रखेंगे। और जो मिक्सी जार में था आम लगा हुआ था उसमें पानी डालकर हमने इसको कढ़ाई में डाल दिया है और इसको थोड़ा सा हम पकाएँगे लगभग पाँच मिनट के लिए, जब तक ये खदकने ना लगे।
तो बहुत ही अच्छी इसमें शाइनिंग आने लगी है। और अभी जब पक्के तैयार हो गए हमारे आम तो उसमें और भी कलर चेंज होगा। तो हमने एक कटोरी चीनी ली है, लगभग दो से ढाई सौ ग्राम चीनी होगी। तो इसको हम चलाकर अच्छे से हम इसको चलाते रहें बराबर, जिससे कि चीनी हमारी अच्छे से घुल जाएगी। और देख देख रहे हैं आप फ्रेंड्स साथ वीडियो में कि हमारी चीनी घुलने लगी और कलर भी इसका चेंज होने लगा आम का। कलर बिल्कुल वैसा ही आने लगा जैसे कि फ्रूटी में होता है। तो बराबर चलाते हुए हम पकाएँगे, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, सिर्फ़ दस मिनट में ही हमारी फ्रूटी बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही अच्छी इसमें शाइनिंग आने लगी है और कलर भी चलाते चलाते हुए बदलने लगा है बिल्कुल। तो फ्रूटी हम अभी पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्रूटी वैसे तो दस दिन चलेगी है, अगर आपको पंद्रह से बीस दिन चलानी स्टोर करके रखनी है तो आप इसमें एक चम्मच विनेगर डाल दीजिए, जो कि हमारे चाइनीज़ खाने में पड़ता है, वही विनेगर घर पर रहता है तो उसी को हम एक चम्मच डालेंगे। और आप चाहें तो एक चम्मच इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अगर आपके घर पर विनेगर नहीं है तो इससे फ्रूटी का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है और शाइनिंग भी आती है और साथ में इसकी जो है टाइमिंग भी बढ़ जाती है। तो इसलिए हम फ्रूटी में विनेगर डालकर इसको पका लेते हैं अच्छे से। तो हमारा से बहुत ही अच्छे से हमारी फ्रूटी का जो है ना आम पक गए हैं। तो हमने कितने सारी जो फ्रूटी बन रही थी वो कितनी कम हो गई है। तो बहुत अच्छे से पक गई है, इसका शाइनिंग और कलर भी बहुत अच्छे से आ गया है और बुलबुले भी आने लगे हैं। तो समझ लीजिए हमारी फ्रूटी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। और जो इसकी खास है वो साइडों से चिपक रही है, तो वो समझ लीजिए कि फ्रूटी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो इसको हम बस अब और पकाएँगे और गैस को बंद कर देंगे। और ठंडा होने के बाद इसको हम एक चलनी से छान लेते हैं, जिससे कि इसके थोड़े से जो होते हैं ना आम में धागे वगैरह तो वो निकल जाते हैं अच्छे से। जब हम फ्रूटी बनाकर तैयार करेंगे तो उसमें धागे वगैरह निकलते हैं, तो इसलिए हम इसको छान लेते हैं। तो बहुत ही बारीकी इसको छानेंगे हम चला चला कर। और आपको लग रहा होगा कि फ्रूटी कितनी कम बनी है, तो अभी आप वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कि हमारी फ्रूटी है ना दो आम में कितनी बनकर तैयार हुई है। तो हमने लिया है पानी, तो इसको हम डाल देते हैं और उसको सारा ही चलनी को साफ़ कर लेते हैं। और ख़ास करके फ्रेंड्स, आपको ठंडा पानी नहीं लेना है, नॉर्मल पानी भी नहीं लेना, आपको गर्म पानी ठंडा करके लेना है, जिससे कि हमारी फ्रूटी है ना पनीली ना हो जाए। जब आप कच्चा पानी डालोगे तो फ्रूटी पनीली हो जाएगी, अच्छी नहीं लगेगी। तो आप कहेंगे अब बिल्कुल मार्केट जैसी फ्रूटी हमारी बनकर तैयार नहीं हुई है। तो इसलिए फ्रेंड्स, आपको गर्म पानी ठंडा करके ही लेना है।
तो फ्रूटी हमारी बहुत अच्छे से तैयार हो गई। अब इसमें हम पानी मिलाएँगे जो हमने गर्म करके रखा था, ठंडा हो गया तो इसको मिलाते जाते हैं। तो इसमें लगभग हम एक लीटर पानी मिलाकर तैयार करेंगे। एक लीटर हमारा जूस बन के तैयार हुआ है। तो लगभग दो आम हमने पके लिए थे, दो और एक कच्चा लिया था। तो हमारी फ्रूटी लगभग दो लीटर बनकर तैयार हो गई। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, इसकी बिल्कुल ना कीजिए फ्रेंड्स, तभी आपको पूरा आइडिया समझ में आएगा कि हमने फ्रूटी घर पर कैसे बनाकर तैयार की है। बिल्कुल सेम वैसा ही कलर, वैसी ही बिल्कुल इसकी थिकनेस आ रही है। तो आप पतला गाढ़ा जैसा बनाना चाहें बना सकते हैं, लेकिन फ्रूटी तो थोड़ी पतली ही होती है, जैसे मार्केट में बिल्कुल मिलती है। बिल्कुल सेम हमें वैसे ही बना कर तैयार करनी है। तो अभी ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, थोड़ा सा पानी और इसमें मिला देते हैं। और अब हम आपके लिए गिलास तैयार करते हैं। तो गिलास भी मैंने ले लिए हैं। और इस, इस तरीके से हमने लगभग चार से पाँच गिलास बनाकर तैयार किए हैं। और बाद बाकी मैंने फ्रिज में रख दी है ठंडा होने के लिए। और फ्रूटी मैंने ठंडा होने के बाद ही सर्व की है। तो देखिए ना फ्रेंड्स, कितनी सारी हमारी फ्रूटी बनकर तैयार हुई है। तो आप भी अपने घर पर इस तरीके से फ्रूटी बनाइए और अपने फ्रेंड्स को पिलाइए, अपने दोस्तों को पिलाइए। और आपके घर पर अगर गेस्ट आ जाएँ तो इस तरीके से आप मार्केट के अलावा अपने घर पर बनाकर पिलाएँगे तो आपकी फ्रूटी पीते पीते ज़रूर पूछेंगे आपने ये फ्रूटी कहाँ से सीखी है। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल के बारे में भी उन्हें बताइएगा। तो देखिए हमने इतनी सारी फ्रूटी बनाई है और भी मेरे पास रखी है फ्रूटी, तो हमने सर्व कर दी है ठंडा ठंडा फ्रूटी आपके लिए। तो फ्रूटी अगर आपको फ्रेंड्स अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारी फ्रूटी आपको कैसी लगी है। और मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को साथ में दबा दीजिए, तभी तो वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। तो बिल्कुल मार्केट स्टाइल में लग रही ना। तो आप इस ठंडी ठंडी इस फ्रूटी को इस मौसम, गर्मियों का मौसम का मज़ा लीजिए और बनाइए।